क्या MBA in Marketing का मतलब Sales है? किसी ने हमसे क्वेश्चन पूछा है। देखिए सिंपल सी बात, मैंने भी MBA in Marketing करी है और मेरे को भी पता है कि हवा यही क्रिएट है कॉलेजेस के अंदर कि MBA in Marketing का मतलब है भाई तुम Sales के अंदर जाओगे, Sales के अंदर काम करोगे। और लॉजिकली क्यों होता है? क्योंकि Sales के अंदर आपको स्टार्टिंग में अच्छी सैलरी मिल जाती है, इसलिए ज़्यादातर लोग Sales में जाना पसंद करते हैं। और Sales इंसेंटिव बाउंड होती है तो कंपनियाँ भी हायर कर लेती है, ठीक है इतनी सेल ला देगा तो इतना रिटर्न तो ले ही देगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। पर सिंपल सी बात, Sales का मतलब marketing नहीं है, marketing का एक छोटा सा पार्ट है सिर्फ। पहली चीज़ तो इस चीज़ को क्लियर रखो। तो अब आप digital marketing के अंदर भी घुस सकते हो, आप marketing एनालिस्ट भी बन सकते हो, बहुत सारी फील्ड्स है अगर आप देखते हो तो। हाँ, स्टार्टिंग के अंदर ज़्यादा पैसा नहीं मिलेगा Sales के कंपैरिजन में अगर आप एक अच्छे कॉलेज से पास आउट हो तो। अच्छे कॉलेज से पास आउट के बंदे को Sales में रिलेटिवली अच्छा पैसा मिलता है, क्योंकि उसको बाहर घूमना पड़ता है, जान लगानी पड़ती है, तभी उसकी सैलरी मिलती है, वरना निकाल देते हैं मिनट से पहले। पर जो दूसरी वाली साइड वाली पिक्चर होती है, वहाँ पे आपको एसी में बैठना होता है, आराम से बैठ के काम करना होता है। वहाँ पे आपके पास कोई टारगेट्स नहीं होते बड़े बड़े कि भाई ये चीज़ें करनी है वो चीज़ करनी है, दिमाग का गेम होता है। और स्टार्टिंग में आपको शायद थोड़ी सी दिक्कत आती है, उसके बाद आप ग्रो करते हो। ब्रांडिंग स्टैंडिंग का अगर आपको काम मिल रहा है, स्टार्टिंग में मैं कहता हूँ अगर पाँच हज़ार रुपये की भी नौकरी मिलती है ना, सात हज़ार रुपये की नौकरी मिलती है ना, करो, पर किसी ब्रांडिंग कंपनी में घुस जाओ। बस अगर आप ब्रांडिंग कंपनी में घुस गए, छः आठ महीने के अंदर आपका लेवल अच्छा हो जाएगा। और मेरे हिसाब से अगर आप स्विच मारते हो उसके बाद, ऑल्दो वो आपको मेरे हिसाब से सैलरी बढ़ा देगी अगर आप अच्छे हो गए तो, और अगर आप वो नहीं बढ़ाते तो छः आठ महीने में अगर आप स्विच मारते हो ना, तो हो सकता है आपको पच्चीस तीस तक की सैलरी मिल रहा है। अगर मैं नॉर्मल स्कूल की कॉलेज की बात करके चल रहा हूँ, आई एम के हो तो बात अलग है, पर अगर नॉर्मल कॉलेज की हो तो ये पच्चीस तीस भी मिल सकती है। वहाँ पे अगर आप थोड़ा टाइम काम करते हो तो आपकी सैलरी पचास साठ एक कितनी भी हो सकती है, कोई मतलब नहीं है। क्योंकि ब्रांडिंग का काम मेरे को पता है कितने प्रॉफिट मार्जिन के ऊपर ऑपरेट होता है, क्योंकि वहाँ क्या है, वहाँ है आइडिया की कीमत। और अगर आप अच्छे हो गए तो आपके पास बहुत सारे आइडियाज़ हो गए और उस चक्कर में आपको पैसा मिलता है। वहाँ पे सैलरियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी मिलती है अच्छी अच्छी ब्रांडिंग कंपनीज में।